हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
गणतंत्र दिवस को लेकर शहर की ट्रैफिक व्यवस्था बदली। सुबह छह बजे से रात दस बजे तक शहर में बड़े वाहनों की नो एंट्री। रांची के मोरहाबादी में होने वाले गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। यहां राज्यपाल रमेश बैस झंडोत्तोलन करेंगे। समारोह को लेकर शहर की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। राजभवन से राज्यपाल का कारकेड जिस रास्ते गुजरेगा उसकी सुरक्षा व्यवस्था दुरुस्त रखी गई है। वहीं आज सुबह छह बजे से रात दस बजे तक भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। इसके अतिरिक्त शहर के कई रास्तों की यातायात को डाइवर्ट किया गया है। एसएसपी, उपायुक्त सहित जिला के तमाम अधिकारियों ने इस व्यवस्था की समीक्षा की, साथ ही जायजा लिया। रांची पहुंची भारत न्यूजीलैंड टीम। 27 जनवरी को जेएससीए स्टेडियम में होगा मुकाबला। भारत और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम रांची पहुंच गई है। दोनों देशों के बीच होने वाले टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला यहां खेला जाएगा। मुकाबला 27 जनवरी को है। दोनों ही टीम रांची एयरपोर्ट से होटल के लिए रवाना हो गई। होटल रेडिसन ब्लू में इनके ठहरने का इंतजाम किया गया है। क्रिकेट टीम के आगमन को लेकर रांची एयरपोर्ट पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। जेएससीए के अधिकारी इन्हें रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद थे। क्रिकेटरों को देखने के लिए काफी संख्या में प्रशंसक एयरपोर्ट पर पहुंचे हुए थे। हालांकि एयरपोर्ट से बाहर निकलने के बाद सभी क्रिकेटर बस में बैठकर होटल रेडिसन ब्लू चले गए। वहीं आज 26 जनवरी को दोनों ही टीम जेएससीए स्टेडियम में प्रैक्टिस करेंगी। वहीं कल 27 जनवरी को दोनों के बीच मैच खेला जाएगा, जिसे लेकर दर्शक काफी उत्साहित हैं। गणतंत्र दिवस को लेकर सड़क से लेकर हवाई अड्डे तक सुरक्षा व्यवस्था चुस्त दुरुस्त। गणतंत्र दिवस को लेकर रांची में सुरक्षा व्यवस्था चुस्त दुरुस्त कर दी गई है। पूरा शहर अलर्ट मोड पर है। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल तैनात कर दिए गए हैं। राजधानी में सड़क से लेकर हवाई अड्डे तक जिला बल के जवान आने जाने वालों की गहन जांच कर रहे हैं। हवाई अड्डा अथॉरिटी ने भी सुरक्षा के मद्देनजर अपने सभी कर्मचारियों को विशेष दिशा निर्देश दिए हैं। हवाई अड्डा थाना के एएसआई सुधांशु कुमार ने बताया है कि एयरपोर्ट प्रशासन और जिला प्रशासन एयरपोर्ट पर आने जाने वालों पर लगातार पैनी नजर बनाए हुए हैं। जो भी अनजान चेहरे या फिर शक की निगाह से देखे जा रहे हैं उन्हें तुरंत हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। उन्होंने बताया कि हवाई अड्डा पर जितने भी यात्री आ रहे हैं उनके सामानों की सघन जांच की जा रही है। हवाई अड्डा परिसर में घूमने वाली गाड़ियों की भी तीन से चार बार चेकिंग की जा रही है ताकि परिसर के अंदर कोई भी असामाजिक तत्व प्रवेश न कर सके। 25 लाख का इनामी माओवादी नवीन यादव ने किया सरेंडर, कई नक्सली हमले में रहा शामिल। पलामू पुलिस के सामने 25 लाख का इनामी माओवादी नवीन यादव ने 25 जनवरी यानी बुधवार को सरेंडर कर दिया है। बताया गया है कि नवीन बूढ़ा पहाड़ और शकरबंद के क्षेत्रों में सक्रिय था और आसपास के क्षेत्रों में दहशत का माहौल बना रहा था। मालूम हो कि झारखंड पुलिस और सीआरपीएफ की एक टीम संयुक्त रूप से पिछले तीन महीने से बूढ़ा पहाड़ में नक्सलियों के खिलाफ ऑपरेशन ऑक्टोपस चला रही है। इस अभियान में जवानों को लगातार सफलता मिल रही है। जानकारी के मुताबिक नवीन ऑपरेशन से बचने के लिए बूढ़ा पहाड़ से निकलकर भाग गया था, जबकि पुलिस और सीआरपीएफ की टीम लगातार नवीन के खिलाफ ऑपरेशन चला रही थी, जिसके डर की वजह से अंतिम में नवीन ने पुलिस के सामने खुद को सरेंडर कर दिया, जिसके बाद उसे एजेंसी के आला अधिकारी अपने साथ ले गए और पूछताछ कर रही है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। स्वास्थ्य बीमा योजना से जुड़ने के लिए पत्रकार अब पाँच फरवरी तक कर सकते हैं आवेदन। झारखंड राज्य पत्रकार स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन का फिर से मौका मिला है। झारखंड राज्य में अपनी सेवा देने वाले मीडिया प्रतिनिधियों, पत्रकारों को ग्रुप चिकित्सीय एवं व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना का लाभ उपलब्ध कराने के लिए झारखंड राज्य पत्रकार स्वास्थ्य बीमा योजना का संचालन राज्य सरकार द्वारा किया जा रहा है। पहले इस योजना से जुड़ने के लिए 25 जनवरी 2023 तक आवेदन समर्पित करने की तिथि निर्धारित की गई थी, मगर अब इसे बढ़ा दिया गया है। अब इस योजना से जुड़ने के लिए पत्रकार 5 फरवरी 2023 तक आवेदन कर सकेंगे। ठंड की विदाई के साथ गर्मी की दस्तक, पूरे सप्ताह मौसम रहेगा साफ व शुष्क। अब दिन में गर्मी का अनुभव होना शुरू हो गया है। तापमान में बढ़ोतरी होने लगी है। दोपहर में गर्मी महसूस होती है। मौसम पूर्वानुमान की बात करें तो आज 26 जनवरी को मौसम खुशनुमा रहेगा। कुछ जिलों में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, लेकिन राजधानी रांची में मौसम साफ और शुष्क रहेगा। वहीं पूरे सप्ताह की बात करें तो आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। हालांकि सुबह में कोहरा और धुंध छाया रह सकता है। तीस और इकतीस जनवरी को फिर आंशिक बादल छाए रहने के आसार हैं। हालांकि अब ठंड की विदाई होने लगी है। मौसम गर्मी की ओर बढ़ने लगा है। सुबह और शाम में हल्की ठंड का अनुभव किया जाता है, लेकिन दिन चढ़ते ही गर्मी लगने लगती है। अब पूरे दिन बिना स्वेटर और गर्म कपड़ों के भी लोग रहने लगे हैं। दुमका को सीएम हेमंत ने दी कई सौगातें, बोले योजनाओं को ससमय धरातल पर उतारे अधिकारी। गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर उपराजधानी दुमका पहुंचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को कई योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन किया। इस दौरान सीएम ने अधिकारियों से कहा कि वे अपनी जिम्मेदारी को ईमानदारी से निभाएं, साथ ही योजनाओं की लगातार मॉनिटरिंग करें ताकि ससमय योजना धरातल पर उतर सके। इसी कड़ी में वे पिछले कई दिनों से स्वयं जिलों में जाकर मुख्यालय और जिलों के अधिकारियों के साथ बैठक कर योजनाओं की जमीनी हकीकत की जानकारी ले रहे हैं। मुख्यमंत्री ने दुमका में आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित और बहुउपयोगी कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन भी किया। उन्होंने कहा कि यह सेंटर एक मायने में पूर्ण पैकेज की तरह है, जहां सांस्कृतिक सेमिनार, सम्मेलन समेत कई कार्यक्रम आयोजित किए जा सकते हैं। यह आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित और बहुउपयोगी सेंटर है।
झारखंड की उपराजधानी दुमका में आज सीएम सोरेन फहराएंगे राष्ट्रध्वज। गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर झारखंड की उपराजधानी दुमका में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राष्ट्रीय ध्वज फहराएंगे। इसको लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। आयोजित होने वाले कार्यक्रम के लिए परेड का फाइनल रिहर्सल किया गया। 26 जनवरी यानी आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर झारखंड की उपराजधानी दुमका में राज्य के मुखिया हेमंत सोरेन पुलिस लाइन मैदान में झंडोत्तोलन कर परेड गार्ड की सलामी लेंगे। विभिन्न विभागों द्वारा निकाली गई झांकियों का अवलोकन करेंगे। इसको लेकर सारी तैयारियां लगभग पूरी कर ली गई है। रांची पुलिस को मिली बड़ी सफलता, 10 लाख का इनामी तिलकेश्वर गोप गिरफ्तार। एक सप्ताह के भीतर रांची पुलिस को उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के खिलाफ दूसरी बड़ी सफलता हाथ लगी है। दो दिन पहले एनकाउंटर में कुख्यात विशाल को मार गिराने के बाद रांची एसएसपी को मिली गुप्त सूचना पर स्पेशल टीम ने 10 लाख के इनामी तिलकेश्वर गोप को गिरफ्तार कर लिया है। तिलकेश्वर गोप को किसी गुप्त स्थान पर रखकर पुलिस पूछताछ कर रही है। तिलकेश्वर पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप का बेहद करीबी है। झारखंड के रांची, खूंटी, सिमडेगा, गुमला और चाईबासा जिलों के लिए आतंक का पर्याय माने जाने वाले तिलकेश्वर पर झारखंड पुलिस के द्वारा 10 लाख का इनाम घोषित किया गया था। चारों जिलों की टीम उसे गिरफ्तार करने का प्रयास कर रही थी। इसी दौरान सूचना मिली कि तिलकेश्वर रांची के तुपुदाना इलाके में अपने एक निजी काम से पहुंचा हुआ है। सूचना के बाद आनन फानन में रांची पुलिस की एक स्पेशल टीम ने बड़े ही गोपनीय तरीके से तिलकेश्वर को दबोच लेने का प्लान बनाया और वे इसमें कामयाब भी रहे। हालांकि तिलकेश्वर के पास से कोई हथियार बरामद हुआ है या नहीं, इसकी पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है। आज बसंत पंचमी के दिन बाबा बैद्यनाथ को चढ़ेगा तिलक। मिथिलांचल के तिलक हारुओं से पटा देवघर शहर। बसंत पंचमी के दिन आज गुरुवार को बाबा बैद्यनाथ को तिलक चढ़ेगा। इसके लिए मिथिलांचल से तिलक हारुए देवघर पहुंच चुके हैं। बता दें कि बाबा धाम देवघर धार्मिक मान्यताओं वाला एक पौराणिक शहर है। देवघर में बाबा बैद्यनाथ मां भगवती के साथ विराजते हैं, इसलिए देवघर के बाबा बैद्यनाथ को द्वादश ज्योतिर्लिंग भी कहा जाता है। बाबा धाम में वैसे तो सालों भर श्रद्धालुओं का आगमन होता है, लेकिन जो है विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला और शिवरात्रि के साथ बसंत पंचमी का अपना एक विशेष धार्मिक महत्व है। कहते हैं कि सरस्वती पूजा के दिन बाबा बैद्यनाथ का तिलक उत्सव मनाया जाता है। बसंत पंचमी पर बाबा बैद्यनाथ को तिलक चढ़ाने के लिए उत्तर बिहार के लोग पहुंच गए हैं। इनमें मिथिलांचल सहित सीतामढ़ी, समस्तीपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर आदि स्थानों से श्रद्धालु देवघर पहुंचे हैं। आय से अधिक मामले में मेनन एक्का दोषी करार, भेजी गई जेल। आय से अधिक मामले में मेनन एक्का को दोषी करार दिया गया है। दोषी ने सीबीआई कोर्ट में सरेंडर कर दिया है, जिसके बाद उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। बता दें कि प्रोविजनल बेल की अवधि समाप्त होने के बाद मेनन एक्का ने सरेंडर किया है। मेनन एक्का मंत्री एनोश एक्का की पत्नी है। बता दें कि मेनन एक्का ने इस मामले में मिली सजा को हाईकोर्ट में चुनौती दी थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया था। गौरतलब है कि एनोश एक्का मधु कोड़ा सरकार में वर्ष 2006 से 2008 तक मंत्री थी और इससे पहले अदालत ने धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत बीस करोड़ इकतीस लाख सतहत्तर हजार आठ सौ बावन रुपए के धन शोधन मामले में उन्हें दोषी करार दिया था।
नक्सल अभियान में फिर आईईडी ब्लास्ट, चाईबासा में सीआरपीएफ जवान घायल, घने जंगलों में नक्सलियों ने छिपा रखा है बम। पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे सर्च ऑपरेशन के दौरान आईईडी विस्फोट में सीआरपीएफ का जवान घायल हो गया। सुरक्षा बलों ने मौके से एक जिंदा पाइप बम भी बरामद किया है, जिसे नष्ट कर दिया गया। नक्सल अभियान के दौरान इस इलाके में कई बार धमाके हो चुके हैं। कोल्हान क्षेत्र में भाकपा माओवादियों के खिलाफ चलाए जा रहे सर्च ऑपरेशन के दौरान बुधवार को चाईबासा के मुफस्सिल थाना क्षेत्र की जोजो हातू से अंजद बेड़ा गांव के बीच बुधवार को नक्सलियों द्वारा प्लांट किए गए आईईडी विस्फोट में सीआरपीएफ का एक एसआई अंसार अली घायल हो गया। उसे हेलीकॉप्टर से एयरलिफ्ट कर बेहतर इलाज के लिए रांची भेज दिया गया। सर्च ऑपरेशन के दौरान उस क्षेत्र में सुरक्षा बलों ने एक जिंदा पाइप बम आईईडी बरामद किया, जिसे सुरक्षा बलों द्वारा बम निरोधक दस्ता के द्वारा नष्ट कर दिया गया। रांची में निकाली गई भव्य तिरंगा यात्रा, राष्ट्रीय युवा शक्ति की पहल। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रीय युवा शक्ति की तरफ से रांची के ऐतिहासिक मोरहाबादी मैदान में भव्य तिरंगा यात्रा निकाली गई। करीब 500 मीटर लंबे तिरंगा को हाथों में थामकर संगठन से जुड़े नौजवानों ने मोरहाबादी मैदान का एक चक्कर लगाया और आज़ादी की लड़ाई में शहादत देने वालों को नमन किया। राष्ट्रीय युवा शक्ति के केंद्रीय अध्यक्ष उत्तम यादव ने कहा है कि उनके संगठन का मकसद है कि युवाओं में देशभक्ति की भावना जगाना। आज के ज़्यादातर नौजवान नशाखोरी की तरफ बढ़ रहे हैं, इसकी वजह से हमारा राष्ट्र कमजोर होगा। उन्होंने कहा कि भगत सिंह सिर्फ 23 साल की उम्र में शहीद हो गए थे। उस वक्त शहीद खुदीराम बोस की आयु सिर्फ 18 साल थी। भगवान बिरसा मुंडा भी सिर्फ 24 साल की उम्र में वीरगति को प्राप्त हुए थे। उन देशभक्तों की शहादत को कभी नहीं भूलना चाहिए। मनोज यादव हत्याकांड, गैंगस्टर प्रिंस खान ने ली थी जिम्मेदारी, 24 घंटे में ही पकड़े गए शूटर्स ने खोले राज। धनबाद जिले के कतरास थाना क्षेत्र में 22 जनवरी को अवैध कोयला कारोबारी मनोज यादव की गोली मारकर हुई हत्या का खुलासा धनबाद पुलिस ने कर दिया है। घटना का कारण अवैध कोयला कारोबार में वर्चस्व, क्षेत्र में वर्चस्व और आपसी रंजिश था। हत्याकांड का मास्टरमाइंड विकास बजरंगी और गोली चलाने वाले मोलू उर्फ प्रकाश कुमार, गौतम कुमार यादव को गिरफ्तार किया गया है। इस हत्याकांड में दो महिला सारो जहां आरा सहित सात आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन लोगों के पास से दो लाख नकद, हत्या में प्रयुक्त एक पिस्टल, दो जिंदा कारतूस, नौ मोबाइल सहित अन्य सामान जब्त किया गया है। रांची के सिलगाई हिंसा मामले में चौवालीस लोगों को कोर्ट ने किया बरी। रांची के मांडर प्रखंड अंतर्गत सिलगाई हिंसा मामले में कोर्ट ने चौवालीस लोग को बरी कर दिया है। चान्हो थाना अंतर्गत सिलगाई गांव में ईद के दिन दो समुदाय के लोग आपस में भिड़ गए थे। इस मामले में चार प्राथमिकियां दर्ज की गई थी। तीन अन्य मामलों में कोर्ट में ट्रायल जारी है। गणतंत्र दिवस पर नक्सलियों की हर गतिविधि पर रहेगी पैनी नजर। अंतर्राज्यीय सीमा सील। गणतंत्र दिवस को लेकर पलामू जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड में है।
नक्सलियों की हर गतिविधि से निपटने के लिए पुलिस के जवान तैयार हैं। इसके मद्देनजर पुलिस ने नक्सलियों के खिलाफ अभियान शुरू किया है। बता दें कि अभियान नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में एक साथ शुरू किया गया है, जिसमें पलामू, गढ़वा और लातेहार शामिल हैं। इस दौरान नक्सलियों की गतिविधि को रोकने के लिए अंतर्राज्यीय सीमा को सील कर दिया गया है। इस अभियान में सीआरपीएफ, जगुआर, जैप, कोबरा, आईटीबीपी और जिला पुलिस के जवान को लगाया गया है। मनरेगा स्कैम में ईडी का कसा शिकंजा, ग्रामीण विकास विभाग से मांगी रिपोर्ट। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने अब मनरेगा स्कैम के मामले में ग्रामीण विकास विभाग पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। ग्रामीण विकास विभाग ने सभी जिलों में हुई मनरेगा में गड़बड़ियों को लेकर जांच शुरू करके प्रतिवेदन मांगा गया है। दरअसल मनरेगा की योजनाओं में सामग्री खरीद के नाम पर राज्य के विभिन्न जिलों में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी पकड़ी गई है। ईंट, स्टोन, पशु शेड इत्यादि के नाम पर फर्जी खरीदारी की गई है। एक साल पूर्व राज्य की तत्कालीन ग्रामीण विकास सचिव आराधना पटनायक ने मनरेगा की योजनाओं के तहत 200 करोड़ रुपए की संदिग्ध निकासी का मामला पकड़ा था। जाति, धर्म, संप्रदाय के प्रलोभन से दूर रहा अपने मत का करे प्रयोग रमेश बैस। तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर राज्यपाल रमेश बैस ने रांची विश्वविद्यालय के आर्यभट्ट सभागार में जिला और मुख्यालय स्तर पर चुनाव संबंधित कार्य को बेहतर ढंग से करने वाले झारखंड के तीन डीसी सम्मानित किए गए। इसमें जामताड़ा, लातेहार और सिमडेगा के डीसी सहित अन्य लोगों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। इस दौरान राज्यपाल ने अपने संबोधन में कहा कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस लोकतंत्र में मतदाताओं के महत्व को भी दर्शाता है। मतदाताओं की भागीदारी के बिना लोकतंत्र की कल्पना अधूरी है। विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र होने के नाते भारत में मतदाताओं को जागरूक करने और चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने में इस दिन का विशेष महत्व है। सरायकेला के नन्हे जगन्नाथ को राज्यस्तरीय श्रेष्ठ बालक पुरस्कार, रांची की पारुल श्रेष्ठ बालिका। गणतंत्र दिवस के अवसर पर जिला से लेकर राज्य तक पर चयनित स्कूली छात्र छात्राओं को पुरस्कृत किया जाएगा। झारखंड शिक्षा परियोजना की ओर से आयोजित संविधान सप्ताह के दौरान विभिन्न कार्यक्रमों एवं जो प्रतियोगिताओं में बेहतर प्रदर्शन के लिए छात्र छात्राओं को श्रेष्ठ बालक व श्रेष्ठ बालिका के रूप में किया गया है। सरायकेला के प्राथमिक विद्यालय संजय के दूसरी कक्षा के छात्र जगन्नाथ महातो का राज्य स्तर पर श्रेष्ठ बालक पुरस्कार के लिए चयन किया गया है, जबकि रांची के जेवीएम श्यामली की दसवीं कक्षा की छात्रा पारुल का राज्य स्तर पर श्रेष्ठ बालिका पुरस्कार के लिए चयन हुआ है। इन दोनों को डालसा की ओर से पुरस्कृत किया जाएगा। इसी तरह प्रमंडल और जिला स्तर पर विभिन्न प्रतियोगिताओं में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले बालक बालिकाओं को डालसा के द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा। पुलिस ने किया चोरों के अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश। पलामू के व्यवसायी से मांगी थी दो करोड़ की रंगदारी। पलामू पुलिस की एक विशेष टीम ने रेहला में एक व्यवसायी से दो करोड़ रुपए की रंगदारी मांगने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है। इस मामले में उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ व पलामू जिले से नौ आरोपितों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के हत्थे चढ़े सभी अपराधी यूपी व छत्तीसगढ़ में भी कई मामलों में वांछित थे। अब ये झारखंड को अपना ठिकाना बनाना चाहते थे, लेकिन इससे पहले इस गिरोह के अधिकांश सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अभी भी एक सदस्य फरार चल रहा है। पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने बुधवार को एक प्रेस वार्ता करते हुए बताया है कि पिछले 17 जनवरी को रेहला के सोनी हार्डवेयर के मालिक राजन कुमार से अज्ञात अपराधियों ने मोबाइल पर 2 करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी गई थी। रंगदारी नहीं देने पर अपराधियों ने उसे और उसके परिवार को जान से मारने की धमकी दी गई थी। एसडीपीओ की टीम ने तकनीकी शाखा के सहयोग से रेहला से छापेमारी करते हुए अलग-अलग जगहों से कुल 9 अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से 3 पिस्टल, 3 देसी कट्टा और कुल 12 गोली के साथ-साथ मोबाइल फोन, सिम कार्ड और लूटपाट किए गए रुपए व अन्य सामान की बरामद किया है। प्रधान सचिव ने 13वें राष्ट्रीय मतदाता दिवस की दिलाई शपथ। देश भर में 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने बुधवार को रांची कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री सचिवालय में कार्यरत सभी पदाधिकारियों एवं कर्मियों को राष्ट्रीय मतदाता दिवस की शपथ दिलाई। इस दौरान मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने लोकतंत्र की मजबूती के लिए प्रत्येक व्यक्ति को निष्पक्ष और निर्भीक मतदान करने का संदेश दिया। नगर निगम शहर को स्वच्छ और सुंदर रखने के लिए है प्रतिबद्ध। महापौर रांची को साफ और सुंदर बनाने के लिए नगर निगम पूरी तरह से कटिबद्ध है। नगर निगम ने कंपोस्टिंग मशीन की खरीदारी की है। नगर निगम द्वारा करबला चौक और एमटीएस तथा नागा बाबा सब्जी मार्केट में कंपोस्टिंग मशीन लगाई गई है, जिसका उद्घाटन महापौर आशा लकड़ा तथा उप महापौर संजीव विजयवर्गीय द्वारा संयुक्त रूप से किया गया। हाईकोर्ट में सहायक टाउन प्लानर की नियुक्ति मामले में हुई सुनवाई अगली तारीख 14 फरवरी को तय। झारखंड हाईकोर्ट में 25 जनवरी बुधवार को सहायक टाउन प्लानर की नियुक्ति को लेकर एकल पीठ के आदेश के खिलाफ दाखिल याचिका पर आंशिक सुनवाई हुई। मामले की सुनवाई जस्टिस एस चंद्रशेखर की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में हुई। कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई 14 फरवरी को तय की है। दुमका के कन्वेंशन सेंटर का सीएम हेमंत ने किया उद्घाटन। 32 करोड़ की लागत से अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त दुमका के कन्वेंशन सेंटर का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उद्घाटन किया। वहीं करीब 11 अरब रुपए की 110 योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास कर संताल वासियों को तोहफा दिया। इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने 103 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र भी सौंपा गया। सरकारी सीसीटीवी की बैटरी चोरी करने वाले गिरोह के 2 सदस्य गिरफ्तार। रांची के अरगोड़ा थाना पुलिस ने सरकारी सीसीटीवी की बैटरी की चोरी करने वाले गिरोह के 2 सदस्यों को गिरफ्तार किया है। इनमें रांची स्मार्ट सिटी के कैमरे के मेंटेनेंस करने वाली कंपनी एच ए सॉल्यूशन में मैनेजर के पद पर कार्यरत जो आकिब खान और इंजीनियर आशीष कुमार शामिल हैं। इनके पास से पुलिस ने चोरी की 18 बैटरी बरामद की है।